नवस्कार स्वागत है आपको टुडे सालगत एक ऐसे एक स्टेत का क्रश कहा जाता है जहां करनाट का क्रश है डिवाना थै एक समय में लेकिन अब ये नाम थोड़ा चोटा पड़ जा रहा है अब इन्हें कहा जाने चाहिए इंडिया क्रश क्योंकि पूरा इंडिया इन्पे इस समय जो है क्रश कर रहा है और ये एक ऐसी अभिनेत्री है जो मेरे ख्याल से एक्टिंग करें न करें इनका सिर्फ चेहरा दिखा देना ही जो है फिल्म की सफलता की गारेंटी हो जाती है एक तरह से क्योंकि इतना प्यारा और इतना बोला चेहरा है इनका कि कोई विव्यक्ति जब देखता है तो उसे अंदर से बहुत शांती मिलती है एक बहुत ही अजीब सा सुकुन मिलता है इनके चेहरे को देखते हैं लेकिन ये चेहरा ऐसा नहीं है कि आज ऐसा हो गया है आप अगर इनकी बच्पन की तस्वीरें देखें तो भी आपको कुछ इसी किसम की भावनाय हैं ये अंदर से इनकी अभी कुछ एक बहुत ही प्यारी सी बच्पन की तस्वीरें देखने के लिए मुली हमें और मुझे ऐसा लगता है कि ये गॉर्जियस तो बच्पन ही से थी और इतनी प्यारी बच्ची दिखाई दे रही हैं ये स्कूल ड्रेस में दिखाई देए चाहिए एक दिवाल पर बैठी है एक फोटो में और एक फोटो में बड़ी फ्रिल सी फ्राक पहनी ही है लगता है कि ये तूसरे तीस में चौथी जनम दिन का किसी समय का जब है इनका फोटिग्राफ है और इतना मेरे ख्याल से प्यारा चेहरा जो बच्पन से लेकर गवी तैक इतना प्यारा है इसे देख करके करनाट का क्रश के जगर मैं सभी बता रहा हूँ इसे अगर हिंदोस्तान का क्रश कहा जाए तो भी बात कोई बहुत बड़ी नहीं हो जाती है और हाँ एक और चीज मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा क्रश हमारे उपर भी करें और यहां पर एक बटन है सब्सक्रिप्शन का उसको भी क्रश कर देए दबा दालने आप और मैं आपको बता रहा हूँ इससे कोई नुकसान नहीं होगा